Phil Salt ने छोड़ा प्लेऑफ से पहले KKR का साथ। इस विध्वंसक बल्लेबाज को प्लेऑफ के लिए गंभीर देंगे KKR की Playing Eleven में स्थान। ये बारह लड़ाके इस बार ipl दो हज़ार चौबीस की ट्रॉफी करेंगे KKR के नाम। तो बात करें भैया KKR टीम की, तो वो प्लेऑफ में पहुंच चुके हैं और पिछला मुकाबला जो रद्द हुआ है गुजरात टाइटंस के खिलाफ, उसने ये भी इंश्योर कर दिया है कि टॉप टू फिनिश KKR करने ही करने वाली है, उसमें कोई भी अब संशय नहीं बचा हुआ है। तो अब उनको फाइनल में पहुंचने के लिए दो मौके मिलने वाले हैं, लेकिन इस बड़े मुकाबले से पहले प्लेऑफ में भैया मुकाबला खेलने से पहले उनका जो सबसे विध्वंसक बल्लेबाज ipl दो हज़ार चौबीस का था, जो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज बन चुका था KKR टीम के लिए, नाम था उनका Phil Salt, वो KKR टीम का दामन छोड़ चुके हैं, साथ छोड़ चुके हैं और रवाना हो गए हैं इंग्लैंड के लिए। क्योंकि पता है आपको कि इंग्लैंड और पाकिस्तान की श्रृंखला चलने वाली है टी ट्वेंटी, वहां पर बटलर जा चुके हैं, उसके बाद रीस टॉपली भी अलविदा कर चुके हैं ipl को। वहीं अगर हम बात करें Will Jacks की, तो वो भी अपने कप्तान के साथ जा चुके हैं। तो आज जो बड़ी अपडेट आई है वो ये है कि Phil Salt भी KKR का साथ छोड़ चुके हैं, दामन छोड़ चुके हैं और इंग्लैंड के लिए रवाना हो चुके हैं। यानी कि राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ जो KKR का आखिरी मुकाबला है उन्नीस मई को, वो Phil Salt नहीं खेलेंगे और प्लेऑफ में भी वो टीम के लिए उपलब्ध नहीं रहने वाले हैं, जिस कारण से पूरी की पूरी Playing Eleven की कॉम्बिनेशन डगमगा सी गई है, हिल सी गई है और प्लेऑफ के लिए थोड़ी सी कह सकते हैं बल्लेबाजी कमजोर हो गई है Phil Salt के जाने से। लेकिन गंभीर है, गंभीर भैया आसानी से चीजों को नहीं छोड़ते हैं। वो एक दिग्गज और विध्वंसक बल्लेबाज को पहले से ही तैयार कर रहे थे। वो बल्लेबाज KKR का साथ बीच में छोड़ चुका था, लेकिन जब पता चला कि नहीं Phil Salt जा सकते हैं तो उसको फिर से बुलाया गया और टीम में शामिल कर लिया गया है। तो अपने इस रिपोर्ट में हम देखने वाले हैं वो कौन सा विध्वंसक बल्लेबाज है जो Phil Salt की जगह टीम में जगह लेने वाला है और प्लेऑफ के लिए KKR की क्या प्लेइंग बारह होने वाली है और ये बारह लड़ाके क्या KKR को ipl दो हज़ार चौबीस की ट्रॉफी जिता सकते हैं इस बार या नहीं जिता सकते हैं। इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। कमेंट सेक्शन में आप कमेंट जरूर दाग दीजिएगा कि ipl दो हज़ार चौबीस की ट्रॉफी Phil Salt के जाने के बाद अब KKR अपने नाम कर सकती है या नहीं कर सकती है, या फिर कुछ समीकरण बदल चुका है। आते हैं आपको Phil Salt के जाने के बाद KKR की Playing Eleven बता देते हैं, पूरे तफसील से बताते हैं कि कौन खिलाड़ी रिप्लेस करेगा, वो कौन सा विध्वंसक बल्लेबाज है जो पहले अपने देश रवाना हो चुका था, लेकिन जब पता चला कि Phil Salt भैया बीच में ही KKR का साथ छोड़ देंगे तो उसको बुलाया गया, उसको तैयार किया जा रहा है और आर आर के खिलाफ मुकाबला खेलते हुए दिखेंगे। फिर प्लेऑफ में भी वो KKR के लिए खेलते हुए बतौर ओपनर बल्लेबाज, बतौर कीपर खेलते हुए दिखने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग गेंदबाजी विभाग में बात करेंगे कौन कौन से प्लेऑफ में खिलाड़ी खेलने वाले हैं। तो देखिए मिचेल स्टार्क, इनको खिलाया जाएगा।
लाख खराब फॉर्म हो स्टार्क का, लेकिन ये मैच विनर खिलाड़ी हैं। गंभीर अभी तक बैक करते हुए आ रहे हैं और ये बैकिंग भैया के के आर को काम आ सकता है कहां, प्लेऑफ के मुकाबलों में, फाइनल के मुकाबलों में। वहीं इनका जो दूसरा इस संस्करण का बेहतरीन तेज गेंदबाज है वो हर्षित राणा उभर कर सामने है, बहुत बेहतरीन गेंदबाजी कर रहे हैं। और तीसरे तेज गेंदबाज होंगे वैभव अरोड़ा। वैभव अरोड़ा और मिचेल स्टार्क जरूर कॉज ऑफ कंसर्न रहेंगे, लेकिन मिचेल स्टार्क हमें पता है कि मैच विनर गेंदबाज हैं, वो ऐसे ही मुकाबलों में अपना छाप छोड़ते हैं और के के आर को अपने दम पर ये ipl दो हज़ार चौबीस की ट्रॉफी जिता सकते हैं। वहीं अगर स्पिन गेंदबाजी की बात करें तो वहां पर कोई संशय ही नहीं है, वरुण चक्रवर्ती होंगे, दूसरे स्पिनर होंगे सुनील नरेन। तो ये इनका गेंदबाजी विभाग हो गया के के आर टीम का। अब आते हैं, देख लेते हैं बल्लेबाजी विभाग। आपको जिस बात की जानने की इच्छा है कि आखिरकार वो बल्लेबाज कौन होगा, क्या कोई भारतीय विकेटकीपर बल्लेबाज खेलेगा या फिर विदेशी विकेटकीपर बल्लेबाज खेलेगा, तो आपको बताते चलें ये बल्लेबाज होने वाले हैं रहमानुल्लाह गुरबाज। पिछले आ, बात करें कुछ मुकाबले पहले ये अफगानिस्तान जा चुके थे, के के आर का दामन छोड़ चुके थे, साथ छोड़ चुके थे, तैयारी वहां पर जाकर कर रहे थे, लेकिन फिर से एकाएक इनको बुलाया गया। इस वक्त ये भारत आ चुके हैं, के के आर के स्क्वाड से जुड़ चुके हैं, नेट पर भरपूर प्रैक्टिस करते हुए दिख रहे हैं। बतौर विकेट कीपर बल्लेबाज ये आर आर के खिलाफ आखिरी लीग फेज का मुकाबला खेलेंगे और फिर प्लेऑफ में भी ये के के आर के लिए खेलने वाले हैं। यानी रहमानुल्लाह गुरबाज Phil Salt की जगह Playing Eleven में डायरेक्ट शामिल होने वाले हैं। वहीं इनका साथ कौन देगा? सुनील नरेन देंगे बतौर ओपनर। नंबर तीन पर अब आ चुके हैं भैया नीतीश राणा, जिस कारण से वेंकटेश अय्यर अपने फेवरेट स्लॉट पर खेलेंगे नंबर तीन पर। चार पे कप्तान श्रेयस अय्यर, पांच पे नीतीश राणा। हाँ, अंकित रघुवंशी के लिए जरूर थोड़ा सा आप कहेंगे अन्याय, लेकिन नीतीश राणा का अनुभव काम करेगा। नीतीश राणा इस गेंदबाजी भी कुछ ओवर्स के करके दे सकते हैं, जिस कारण नीतीश राणा ही नंबर पांच पर खेलेंगे। फिर बात करें नंबर छह के खिलाड़ी की, तो वो होने वाले हैं रिंकू सिंह या फिर Andre Russell according to the batting position. फिर आ, नंबर आठ पे रमनदीप सिंह आपको खेलने वाले हैं। ये इनके पूरे के पूरे बारह खिलाड़ी हो गए जो कि प्लेऑफ में और आर आर खिलाफ आखिरी लीग फेज मुकाबला खेलने वाले हैं और फाइनल में भी यही टीम होने वाली है के के आर की। इसमें कोई भी तब्दीली आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। तो ये बारह लड़ाके अपना पुरजोर कोशिश करेंगे। एक बार बल्लेबाजी क्रम में देख सकते हैं कौन कहां खेलेगा। गुरबाज अब आएंगे ओपन करने सुनील नरेन के जहां, Phil Salt अब नहीं खेलेंगे। वेंकटेश तीन पर, श्रेयस अय्यर चार पे, पांच पे राणा, छह पे रसेल, सात पे रिंकू, आठ पे रमनदीप, नौ पे स्टार्क, दस पे वरुण चक्रवर्ती, ग्यारह पे हर्षित राणा और बारह पे वैभव अरोड़ा। ये बारह लड़ाके हैं जो के के आर को ipl दो हज़ार चौबीस का चैंपियन बनाने के लिए बड़ी लड़ाई लड़ने वाले हैं। देखना दिलचस्प रहेगा कि ये ipl दो हज़ार चौबीस का चैंपियन के के आर को बना पाते हैं या नहीं बना पाते हैं। कमेंट सेक्शन में आपका कमेंट आ जाना चाहिए कि के के आर अब की बार चैंपियन बनेगी या फिर रह जाएगी। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।